हम अब्राउन पेपर पर अम्रेला कट लहंगे की कटिंग करना सीखेंगे अम्रेला कट लहंगे के लि Review हमेजरमन्ट लिया है वह हमारा full length of white beast 32 incz इनी दून pulled के अनुसार हम आजciones की करेंगे सब से पहले फुल लैंद का जो हमारावल्मूला है वो है फुल लैंद प्लस सीम प्लस लांज प्लस चर्णिंग हमारी 40 इंच में प्लस किया cycle चर्णिंग के लिए हम ने चर्णिंग ईड़ किया 41 and फ़्यंज अब हमें व statements का माइनस करना है बैल्ट हमें यहां 1.5 माइनस करना है 41.5 में से 1.5 माइनस किया तो 40 इंच लहंगे कि जो लेंद हम कटिंग करेंगे वो 40 इंच पर कटिंग करेंगे तो हमें सबसे पहले करना क्या है यह देखिए ये मैंने brown paper लिया है brown paper पर हमने इस तरीके से ये open side है और ये fold side है ये लंबाई है ये चोड़ाई है और इसको ऐसे fold कर लेना है ऐसे fold करके ये twangle बन गया हमारा कपड़े की भी आप जब cutting करेंगे कपड़े पर तो भी आप इसी तरीके से कपड़े को fold करेंगे fold करने के बाद हम यहाँ पर निशान लगाएंगे लंबाई का तो लंबाई हमने यहाँ रखने है 40 inch और waist है हमारी 32 inch waist divided by 4 हमारा 8 inch होगा 8 inch में हम यहाँ 1 inch plus करेंगे waist का देखिए waist divided by 4 plus 1 8 plus 1 is equal to 9 inch तो हमने यहाँ 9 inch पर निशान लगाना है 9 inch आपका इंची टेप से ऐसे लगाना है जहाँ भी 9 inch आए वहाँ पर आपको इधर और इधर निशान लगा देना है अब आप इसको ऐसे measure कर लिजिए कि आपका कितने पर है यह साड़े 3 पर है यह साड़े 3 पर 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 कम margin लेके निशान लगा रहे जो आप अपना standard नाप जो मैंने बताया इस नाप से लगाओगे तो आपका साथ से आठ साड़े आठ की नीचे निशान आएगा तो आप उसी साथ से लगाओगे तो यहाँ पर इस निशान को इसी तरीके से यहाँ पर हलकी सी गोलाई देते हुए यह निशान लगाओगे अब हमें length रखनी है 40 तो जो हमारी length होगी इस निशान से नीचे आएगी 40 आप यहाँ इंची टेप को रखिए और जहाँ आपका 40 आता है 40 पर आप इस तरीके से निशान लगा देते हैं अब आप अपने इंची टेप को उपर लेके जाए इस corner पे और जितना आपका ना पाता है जितनी length आती है क्योंकि 40 हमें तयार चाहिए जो हम cutting करेंगे और हमें यह भी add करना है तो इसको add करने पे आपका जितना भी आता है 46 47 48 जितना भी आता है इस इंची टेप को नहीं इस वाले को यहां पकड़के रखना है और यहां से इस वाले side को ऐसे गुमाना है जैसे मैं आप इंची टेप को ऐसे पकड़ना है और निसान इसली लगाना है तो आपकी जो गोलाई होगी अमरेला की वो बहुत ही अच्छी आई क्योंकि हिलेगा नहीं और अगर हम यहां से लगाने की कोशिस करते हैं तो कहीं कम हो जाता है कहीं ज्यादा हो जाता है यहां से अच्छी सेप आती है तो इसलिए हमेशा अमरेला की सेप आप हमेशा ऐसे दीजिए यह गोलाई हमने की इन सबी निसानों को अब हम कट करेंग अगर हमारे Amrela में मानीजे जोड आता है तो जोड कैसे लगना वो भी मैं आभी आपको बताउंगी जहाँ हमने निसान लगाए उनी निसानों पर हम ऐसे कट करेंगे Amrela कट चाहे कितना ही कुछ भी करो जोड आता ही है अगर size कम है छोटा है तो एक percent chance है कि जोड ना आए बाकि एक side amaryla cut कुछ भी हम बनाते हैं तो उसमें जोड आता ही है यह देखिए यहाँ पर हमारा जोड आएगा जोड लगाने के लिए क्या करना है यह वाला हमारा जो piece हमने cut किया है यही से हम जोड लगा देते हैं इसको हमें क्या गरना है ऐसे पलटेंगे क्योंकि यह सीधा है यह सीधा है इस cd side को इस cd side पर हमें ऐसे रखना है ऐसे इसको 1.5 inch overlap करते हुए क्योंकि हमारे यह attach करेंगे join करेंगे तो हमें चाहिएगा तो आदा इंच इसके उपर overlap कर लिजिए या फिर आदा इंच का extra रखिए और इसकी shape जैसी हमने यहाँ shape की है वैसे ही हम इसके shape देंगे इसके उपर रखिए मैंने तो अभी पीस आपके इसके साथ attach करोगे उसके बाद हम belt की cutting करेंगे यह हमारे umbrella जो है लेंगे की cutting यह दो पीस हमारी cut हो चुकी है यह इसका जोड है अब belt के लिए belt है हमारी है 32 inch और length हमने minus की थी 1.5 तो जो हम belt की length रखेंगे वो रखेंगे हम 4 inch और जो width रखेंगे वो हम belt की रखेंगे waist का half plus 1 16 plus 1 17 inch अगर lose ज्यादा रखना है तो आप ज्यादा भी रख सकते हो यहाँ पर 2 inch की losing हो चुकी है अगर आपको चाहिए कि थोड़ा और lose करना है 2 inch जमा कर सकते हैं ज्यादा करोगे तो ज्यादा खुला हो जाएगा तो इसलिए 2 inch तक ज्यादा से ज्यादा कर सकते हो तो यह हमारे umbrella cut लहंगे की जो है belt है और यह हमारा umbrella cut लहंगा है यह हमारे umbrella cut लहंगे की cutting complete होई है बचमान kick ज्यादा के लगर के लगर की्यादा आरा ज्यादा कर से लिए छोह fren през लिfrage की की काई शखअ माना कर सकता हो अत्ला agric